कोविद नाइंटीन के कारण थमी जिंदगी अब एक साल बाद धीरे धीरे पट्रे पर लोटने लगी है कोविद नाइंटीन को फैलने से रोकने के लिए पिछले साल मार्च में पूरे देश में लॉक्टाउन लगाना पड़ा था और लॉक्टाउन खुलने के बाद भी कई धना की पाबंदिया लागू रही अब जबकि ये पाबंदिया धीरे धीरे हट रही है और जिंदगी पट्री पर लोट रही है तो उधुपूर के इंडस्ट्रल ट्रेनिंग इंस्टिट्यूट में भी कख्षाई शुरू कर दी गई है बेरोजकारी को दूर करने वह आर्थिक गतिवीदियों को बड़ावा देने में ITI की काफी महतपुन भूमिका है क्योंकि यहां से प्रशिक्षन हासिल करके कुशल कारिगर या तो नीजी शेत्र में अच्छा रोजकार पाते है या फिर स्वेम का रोजकार स्थापित करके आत्मनेर भर बनते है अगर बाइचांस जॉब नहीं मिली तो हम अपना प्राइवेट काम कर सकते है लोगों के गर में फिटिंग बगएरा हर जगा काम पढ़ता है इसका हालात समाने होते देख अब ITI उधुपुर में इलेक्टरिशियन, कम्प्यूटर, प्लम्बिंग, फैशन डिजाइनिंग वो अन्य कई शेत्रों में कक्षाइश शुरू करती गई है इंस्टिट खुलने से विद्यार्थी भी काफी उत्साहित है और पूरे उत्साह के साथ अपनी ट्रेनिंग करने में चुट गए है जो हो सके हैं और वो अपना सलफ इंप्लाइड हो सकें क्योंकि डिमांड तो काफी रहती है गाउं में भी जैसे है काफी डिमांड रहती है कि टेक्निकली ट्रेन लोग हो तो यह हमारा पर्पुस है इसके लिए हम अपने स्टाफ को अलग-लग पंचाहितों में झाल